नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में शाउमी रेड्मी टैने स्पोर्ट वर्सस मोटो जी 22 4G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंद की बात करें तो डेद्मी टैने स्पोर्ट में 6.49 इंच जबकि G22 4G में 6.45 इंच की लेंथ मिलती है जोकि रेड्मी टैने स्पोर्ट से कम है Width की बात करें तो Redmi 10A Sport में 3.03 इंच जबकी G22 4G में 2.95 इंच की Width मिलती है ज़की Redmi 10A Sport से कम है बात करें थिकनेस की तो Redmi 10A Sport में 0.35 इंच जबकी G22 4G में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Redmi 10A Sport में 194 ग्राम्स जबकी G22 4G में 185 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही Ips LCD की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही Redmi 10A Sport में 6.53 इंचेज जबकी G22 4G में 6.5 इंचेज मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 720 by 1600 मिलता है Screen to Body Ratio Redmi 10A Sport में 81.08 प्रतिशत जबकी G22 4G में 83.09 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Redmi 10A Sport में 279 प्रतिशत जबकी G22 4G में 270 प्रतिश इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Redmi 10A Sport में एक कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary कैमरा देखने को मिलता है और G22 4G की बात करें तो इसमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में डेप कैमरा देखने को मिलता है। बात करें विडियो कैमरा की तो, Redmi 10A Sport में साथ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। और G22 4G की बात करें तो उसमें आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रेंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो, Redmi 10A Sport में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। और G22 4G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU दोनों phone में same ही PowerWare GE832 ने देखने को मिलता है चिप सेट की बात करें तो Redmi 10A sport में MediaTek Helio G25 और G22 4G में MediaTek Helio G37 मिलता है बात करें RAM की तो Redmi 10A sport में 6GB जबकी G22 4G में 4GB RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Redmi 10A sport में 128GB जबकी G22 4G में 64GB storage मिलती है expandable memory की बात करें तो Redmi 10A sport में up to 512GB जबकी G22 4G में up to 1TB है operating system की बात करें तो Redmi 10A sport में Android V11 जबकी G22 4G में Android V12 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों phone में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो Redmi 10A sport में 3 colors जबकी G22 4G में 2 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Redmi 10A sport 6GB RAM 128GB storage के साथ 10,999 रूपीज में मिल जाता है और बात करें G22 4G की तो वो 4GB RAM 64GB storage के साथ 10,999 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं prans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main camera में G22 4G आगे है Front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में G22 4G आगे है दोस्तों अब हम same price में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें IQ Z65G है दूसरा Samsung Galaxy F23 5G है तीसरा Oppo A76 है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Tecno Spark 9 है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो please like करना मत भूलना